हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Samrat education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को bsc agriculture 5th semester के एक विषय agriculture marketing trade and prices ag 504 का कुछ Most Important Long Question बताने वाला हूं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। तो इसके पहले मैंने जो भी वीडियो बनाया इस सब्जेक्ट का, आप लोग उसको जरूर देख लीजिएगा। मैं इसका प्लेलिस्ट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, विपणन दक्षता क्या है, इसको मापने के आचार्य सूत्र उल्लेखित कीजिए। ठीक है, विपणन दक्षता क्या है, इसको मापने के आचार्य सूत्र को उल्लेखित कीजिए, दक्षता बढ़ाने के उपायों पर भी चर्चा कीजिए। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले विपणन दक्षता क्या होता है। ठीक है, विपणन दक्षता क्या होता है, मार्केटिंग एफिशिएंसी क्या होता है। तो विपणन दक्षता एक व्यापारिक प्रक्रिया है। क्या है? एक व्यापारिक प्रक्रिया है जो सामग्री के उत्पादन से लेकर उसके उपभोक्ता तक के समाप्त होने तक कई चरणों से मिलकर बनती है। ठीक है, विपणन दक्षता क्या है? विपणन दक्षता एक व्यापारिक प्रक्रिया है जो किसी भी सामग्री के उत्पादन से लेकर उससे आधी उसके आखिरी उपभोक्ता के समाप्त होने तक कई चरणों से मिलकर बनती है। इसमें उत्पाद का निर्माण, पैकेजिंग, परिवहन, भंडारण, विपणन के बाद की सेवा, उत्पाद के प्रचार प्रसार और उपभोक्ताओं को पहुंचाने के लिए विभिन्न गतिविधियां शामिल होती हैं। ठीक है, तो विपणन दक्षता में क्या क्या शामिल होती है? विपणन दक्षता में उत्पाद का निर्माण, पैकेजिंग, परिवहन, भंडारण, विपणन के बाद की सेवा, उत्पाद के प्रचार प्रसार और उपभोक्ता को पहुंचाने के लिए विभिन्न गतिविधियां शामिल होती हैं। ठीक है, तो ये तो था मार्केट इफिशियंसी के बारे में थोड़ा सा और इसमें है विपणन दक्षता का मुख्य उद्देश्य सही को सॉरी विपणन दक्षता का मुख्य उद्देश्य उत्पाद को सही समय पर सही स्थान तक पहुंचाना है। ठीक है, विपणन दक्षता का मुख्य उद्देश्य क्या है? विपणन दक्षता का मुख्य उद्देश्य है सही सामान को सही समय पर सही स्थान पर पहुंचाना, ताकि उपभोक्ता को उसे आसानी से प्राप्त करके मिल सके। ठीक है, और अच्छा मूल्य भी उपभोक्ता से वह प्राप्त कर सके। ये सूचना संचार प्रणाली के माध्यम से विपणन दक्षता को सुधारा जा सकता है, जिससे सामग्री के स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रबंधन में सुधार होता है। ठीक है, तो ये तो था आपका मार्केट इफिशियंसी के बारे में, विपणन दक्षता के बारे में। तो उम्मीद करते हैं विपणन दक्षता क्या है समझ में आ गया होगा। उसके बाद आप लोग क्वेश्चन में देखिए क्या था, विपणन दक्षता क्या है, उसके बाद था इसको मापने के आचार्य सूत्र को उल्लेखित कीजिए। तो इसको मापने के लिए क्या सूत्र है, आचार्य सूत्र, उसको देखते हैं। तो इसके मापने के आचार्य सूत्र मतलब मुख्य सूत्र इसको बोल सकते हैं, या नापने के लिए किस प्रोसेस को यूज करते हैं, या आचार्य इसको बोला जाता है। ठीक है, तो विपणन दक्षता को मापने के लिए आचार्य सूत्र और तरीके हैं जो व्यापारिक प्रबंधन में उपयोग होते हैं। यहाँ कुछ मुख्य आचार्य सूत्र निम्न प्रकार से, जिसमें पहला दिया है S C O R, S C O R model. ठीक है, इसका पूरा नाम है supply chain operations reference, supply chain operations reference model. ठीक है, पहला आचार सूत्र क्या है, supply chain operation reference model. यह क्या है, यह विपणन दक्षता को मापने के लिए। चलिए देखते हैं क्या है।
तो यह एक स्टैंडर्ड इंडस्ट्री मॉडल है, ठीक है। यह क्या है, एक स्टैंडर्ड इंडस्ट्री मॉडल है जो विपणन दक्षता की मापन को सुनिश्चित करने के लिए उपयोग होता है। यह क्या है, यह एक स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड इंडस्ट्री मॉडल है जो विपणन दक्षता की मापन को सुनिश्चित करने के लिए उपयोग होता है। इसमें प्रमुख प्रदर्शनकर्ता, गुण कक्ष और स्वायत्तता के बृहद तत्व शामिल होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला कुशलता मॉडल। विपणन दक्षता नापने का दूसरा मॉडल कौन, दूसरा विधि क्या है, दूसरा आचार्य सूत्र क्या है, कुशलता मॉडल। तो यह मॉडल विभिन्न स्तरों पर संगठित दक्षता को मापने के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है, जिसमें उपभोक्ता, संतुलन, स्थिरता और एगिलिटी शामिल होता है, ठीक है। यह मॉडल क्या करता है, विभिन्न स्तरों पर संगठित दक्षता को मापने के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है, जिसमें उपभोक्ता, संतुलन, स्थिरता और एगिलिटी शामिल होता है। अगला है परिस्थिति मॉडल। तो मार्केट इफिशियंसी नापने का तीसरा मॉडल कौन सा है, परिस्थिति मॉडल। तो इस मॉडल में सुविधाएं और संकुल घटकों का मूल्यांकन किया जाता है जो विपणन प्रणाली को प्रभावित कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, विपणन प्रणाली को प्रभावित कर सकते हैं, जैसे कि परिवहन, भंडारण और सामग्री प्रबंधन। तो देखिए ऐसा विपणन दक्षता मापने के लिए सब कुछ यूज हो रहा है। अगला है C P F R, C P L R, sorry C P F R. तो इसका पूरा नाम है collaborative planning forecasting and replacement, ठीक है। तो इस मॉडल में साझेदारी और सहकारिता को महत्वपूर्ण माना जाता है, जिससे विपणन दक्षता में सुधार होता है, ठीक है, जिससे विपणन दक्षता में सुधार हो सकता है। अगला देखते हैं, अगला टॉपिक है एमआरपी रिक्वायर्ड प्लानिंग, ठीक है। विपणन दक्षता मापने का यह भी एक प्रोसेस है, मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग या एमआरपी। एक देखिए एमआरपी का पूरा नाम होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस, एक होता है मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग। तो इसमें आप लोगों को मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग पढ़ना है। चलिए देखते हैं मटेरियल रिक्वायरमेंट प्लानिंग क्या है। तो यह मॉडल सामग्री की आवश्यकता की निगरानी रखता है और सही समय पर सही स्थान पर इसकी आपूर्ति सुनिश्चित करता है। यह मॉडल क्या करता है, सामग्री की आवश्यकता की निगरानी रखता है और सही समय पर सही स्थान पर इसकी आपूर्ति सुनिश्चित करने में मदद करता है, ठीक है। तो मैंने क्वेश्चन था विपणन दक्षता क्या है, विपणन दक्षता मापने के आचार सूत्र क्या है उसको बताइए। तो मैंने विपणन दक्षता क्या है, विपणन दक्षता मापने का जो आचार सूत्र था उसको बता दिया। फिर पूछा था विपणन दक्षता को किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है, तो उसको देखेंगे अब विपणन दक्षता को किस प्रकार बढ़ा सकते हैं। तो देखिए मैं तीन पॉइंट था उसमें तीन पॉइंट में अलग अलग करके बता रहा हूं ताकि आप लोग एक भी यदि उसमें से पॉइंट आए तो आपको अच्छे समझ में आ जाए, ठीक है। तो मेहनत बहुत लगता है, आप लोगों से रिक्वेस्ट रहता है कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दिया करिए, लेकिन आप लोग लाइक भी नहीं करते हैं, तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो विपणन दक्षता को बढ़ाने के लिए कई उपाय हैं, ठीक है। विपणन दक्षता जो होता है उसको बढ़ाने के लिए कई उपाय हैं जो व्यापार और विपणन प्रबंध में अपनाए जा सकते हैं, जिसमें से कुछ उपाय मुख्य चलिए देखते हैं। पहला, तंत्र ज्ञान का उपयोग। तंत्र ज्ञान का उपयोग, तो यहाँ से आप अब मंत्र तंत्र मत समझ लीजिएगा, ठीक है। तो तंत्र ज्ञान का नवीनतम और सुधारित साधनों का उपयोग करके विपणन प्रक्रिया में सुधार किया जा सकता है। एक सूचना संचार प्रणाली और तंत्र ज्ञान का सही इस्तेमाल विपणन कार्यों को सहज बना सकता है। तंत्र मतलब एक दूसरे से संपर्क बना के, ठीक है, एक दूसरे से संपर्क बना के हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें सुधार कर सकते हैं। अगला है SupplyChainManagement या सीएम।
तो SupplyChainManagement, यहाँ सप्लाई हो गया है तो SupplyChainManagement होता है इसका पूरा नाम, ठीक है। तो सप्लाई चेन प्रबंध के उपायों का अधिकतम उपयोग करना जिसमें आपकी संगठनात्मक दक्षता और उपभोक्ता संबंधों को सुधार कर और सुरक्षित रखकर उत्पादों की आपूर्ति और प्रबंधन को समर्थन करना शामिल होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से भी हम एससीएम का यूज करके भी हम क्या कर सकते हैं, विपणन दक्षता को बढ़ा सकते हैं। सप्लाई चेन देखिए पूछता है SupplyChainManagement क्या है, इसको भी जान लीजिए SupplyChainManagement क्या है। तो SupplyChainManagement वही है कि उपभोक्ता से लेकर, ठीक है, सॉरी, उत्पादक से लेकर उपभोक्ता तक पहुंचाने के लिए बीच में जो भी प्रोसेस होता है उसी को बोलते हैं SupplyChainManagement. यह सप्लाई करने के लिए क्या कर रहा है, एक चेन बना रहा है, ठीक है। सप्लाई करने के लिए एक चेन बना रहा है। पहले एक, एक किसान है जो क्या कर रहा है, अनाज उत्पादन कर रहा है। किसान से एक गांव का जो जमींदार होता है या बोल सकते हैं व्यापारी होता है वह खरीदता है, उससे उससे बड़ा व्यापारी खरीदता है, इस बड़े व्यापारी से उससे बड़ा व्यापारी खरीदता है, इससे धीरे धीरे एक कंपनी लेती है, उसके बाद धीरे धीरे कहाँ पहुंचता है, उपभोक्ता के पास पहुंचता है। तो यहाँ से यहाँ तक बना जाने में जो चेन बना है इसी चेन को बोला जाता है SupplyChainManagement, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक जाने में सप्लाई होने में एक चेन बना है, इसी चेन को बोला जाता है SupplyChainManagement. SupplyChainManagement के द्वारा भी हम लोग क्या कर सकते हैं, विपणन दक्षता को सुधार सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला है अनुसंधान और विकास, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। तो नई और सुधारित प्रौद्योगिकियों का अनु-, अनुसंधान और विकास करके, नई और सुधारित प्रौद्योगिकियों का अनुसंधान और विकास करने से विपणन प्रक्रिया में और भी सुधार हो सकता है, ठीक है। नई और सुधारित प्रौद्योगिकी का अनुसंधान और विकास करने से विपणन प्रक्रिया जो उसमें और भी सुधार हो सकता है, जिससे संग्रहण, परिवहन और उपभोक्ता की पहुंच में सुधार हो सकता है, ठीक है। जिससे क्या हो सकता है, संग्रहण, परिवहन और उपभोक्ता की पहुंच में सुधार हो सकता है। तो इस प्रकार से मार्केट की एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं। अगला है साझेदारी, कोलैबोरेशन, ठीक है, साझेदारी। तो विभिन्न स्तरों पर उपभोक्ताओं, आपूर्तिकर्ताओं और सहयोगी संगठनों के साथ साझेदारी और सहकारिता को मजबूत करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इससे भी हम क्या कर सकते हैं, मार्केट एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं। अगला शिक्षा और प्रशिक्षण। तो कर्मचारियों को विपणन प्रक्रिया को के सही समझने और नई तकनीकों का सीखने के लिए शिक्षा और प्रशिक्षण प्रदान करना बहुत अच्छा उपाय होता है, ठीक है। शिक्षा और प्रशिक्षण प्रदान करना क्या होता है, बहुत अच्छा उपाय होता है। तो यह पहला क्वेश्चन आप लोगों का पूरा खत्म हो चुका है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और एग्जाम में कहीं ना कहीं जरूर पूछेगा आपकी। क्वेश्चन है, बाजार को परिभाषित कीजिए, इसके घटकों को रेखांकित कीजिए, कृषि बाजारों की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। पहले देखिए इसमें भी तीन पॉइंट है। पहला है बाजार को परिभाषित कीजिए, तो हम लोग पहले बाजार को परिभाषित करेंगे। फिर पूछा है इसके घटक को रेखांकित कीजिए या घटक को बताइए, तो हम लोग इसके घटक को पढ़ेंगे। फिर पूछा कृषि बाजारों की प्रमुख विशेषताओं को वर्णन कीजिए, तो इसके बाद इसकी विशेषता देखेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं बाजार क्या है। बाजार एक स्थान है जहां खरीदार और विक्रेता आमने सामने आकर वस्तुओं और सेवाओं को खरीदते या बेचते हैं, ठीक है।
टाइपिंग में थोड़ा सा गलती हो जाता है, ठीक है। तो बाजार क्या है? बाजार एक स्थान है जहां पर खरीदार और विक्रेता आमने सामने आकर वस्तुओं और सेवाओं को खरीदते या बेचते हैं। इसे एक अर्थतांत्रिक प्रणाली का हिस्सा माना जाता है। अर्थतांत्रिक मतलब समझ रहे, अर्थ मतलब क्या होता है कि धन, अर्थ मतलब धन समझ सकते हैं, ठीक है। तो दो धन के बढ़ोतरी के लिए इसका एक हिस्सा मान सकते हैं, ठीक है। तो ये इसे एक अर्थतांत्रिक प्रणाली का हिस्सा माना जाता है जहां विभिन्न वस्तुएं और सेवाएं आपस में विनिमय होती हैं। जहां पर विभिन्न वस्तुएं और सेवाएं क्या होती हैं, आपस में विनिमय की जाती है, कोई खरीदता है कोई बेचता है। बाजार में विक्रेताओं ने उत्पादों की आपूर्ति करने के एक स्थान साझा किया होता है जो उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध होता है, ठीक है। बाजार में विक्रेता ने विक्रेता जो होते हैं उत्पा, उत्पादों की आपूर्ति करने के लिए, उत्पादों को बेचने के लिए एक स्थान साझा करते हैं जिससे जो क्या होता है उपभोक्ता के लिए उपलब्ध होते हैं, ठीक है। तो बाजार मैंने क्या बताया अभी तक, मैंने बताया कि बाजार एक स्थान है जहां पर खरीदार और विक्रेता आमने सामने आकर वस्तु और सेवाओं को खरीदते हैं। यह एक आर्थिक तंत्र तंत्र अर्थतांत्रिक प्रणाली है जहां विभिन्न वस्तुओं और सेवाएं आपस में विनिमय होती हैं, ठीक है। अगला देखते, आगे पॉइंट देखते हैं। बाजार में विभिन्न बाजार में व्यापार की प्रक्रिया उत्पन्न करती है जो आपसी विनिमय मूल्य को निर्धारित करती हैं। बाजार के विभिन्न प्रकार हो सकते हैं, जैसे कि स्थानीय बाजार होता है, एक अंतर्राष्ट्रीय बाजार होता है, एक निर्माण बाजार होता है, एक इलेक्ट्रॉनिक बाजार होता है और ऑनलाइन बाजार भी होता है। तो इस सभी बाजारों के बारे में आप लोग जान लीजिएगा, मैंने पीछे बताया हुआ है सब कुछ वीडियो में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसका कंपोनेंट। पूछा था बाजार क्या है, बाजार के जो भी घटक है उसको बताइए या रेखांकित कीजिए। तो चलिए देखते हैं। एक बाजार कई घटकों से मिलकर बनता है। कोई भी एक बाजार होता है वो कई घटकों से मिलकर बनता है जो इसकी संरचना और कार्यप्रणाली को प्रभावित करते हैं। यहाँ बाजार के कुछ मुख्य घटक है, चलिए उनको देख लेते हैं। पहला उत्पाद सेवा। तो उत्पाद सेवा तो यह बाजार का मुख्य घटक है जो उत्पादों और सेवाओं की पूर्ति और मांग को निर्धारित करता है, ठीक है। यह बाजार का मुख्य घटक है जो उत्पादों और सेवाओं की आपूर्ति और मांग को निर्धारित करता है। उत्पाद और सेवाएं उपभोक्ता को आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उपलब्ध होती हैं, ठीक है। आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उपभोक्ताओं को उत्पाद और सेवाएं उपलब्ध होती हैं और इससे बाजार की स्थिति प्रभावित होती है। इससे क्या होती है, बाजार की स्थिति होती है वह प्रभावित होती है। दूसरा है उपभोक्ता। तो दूसरा कंपोनेंट क्या है, उपभोक्ता, कंज्यूमर बोल सकते हैं। तो उपभोक्ता बाजार का एक अहम हिस्सा होता है क्योंकि उनकी मांग और पसंद बाजार के संरचना को प्रभावित करती है, ठीक है। उपभोक्ता बाजार का एक अहम हिस्सा हो सकता है क्योंकि इनकी मांग और पसंद बाजार के संरचना को प्रभावित कर सकती है। उपभोक्ताओं की आदतें, वर्तमान की चर्चा और उनकी आवश्यकताएं बाजार के समर्थन को निर्धारित करती हैं। क्या करती हैं? बाजार के समर्थन को निर्धारित करती हैं। आगे देखते हैं उत्पादक। तो उत्पादक वह व्यक्ति या संगठक होता है, संगठन होता है जो उत्पादों और सेवाओं का निर्माण करता है, उन्हें बाजार में प्रस्तुत करता है। उत्पादक बाजार की आपूर्ति को प्रभावित करके उत्पादों की मांग को पूरा करता है, मतलब जो बाजार जो भी प्रोडक्ट को बनाता है, ठीक है। तो देखिए मैं समझा नहीं रहा इसलिए क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ समझाने की बात नहीं है और जल्दी जल्दी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी मुझे बहुत सारा वीडियो बनाना है। कल ये देखिए मैं खास करके लखनऊ यूनिवर्सिटी वालों के लिए बना रहा हूँ, आप लोग थोड़ा सा सुन लीजिए।
तो आप लोग को समझ आएगा। ये देखिए थोड़ा सा मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी के लिए बना रहा हूँ। इसके बाद मुझे वीडियो बनाना है मास एम एस डी यू के लिए, महाराजा सुहेलदेव यूनिवर्सिटी आजमगढ़ वालों के लिए, ठीक है। इसके बाद मुझे वीडियो बनाना है सी सी एस यूनिवर्सिटी के लिए, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ के लिए। उसके बाद एम एस यू के लिए भी हमें वीडियो बनाना है। तो यहाँ यहाँ पर जो भी मैंने चार यूनिवर्सिटी बताई, यहाँ पे एग्जाम चल रहा है, एम एस यू का एग्जाम शुरू होने वाला है, ठीक है। तो इसका मान लीजिए अभी नहीं बनेगा, इन तीनों का मुझे भी वीडियो बनाना है, इसकी वजह से मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बता रहा हूँ ताकि सबकी तैयारी हो जाए अच्छे से। चलिए देखते हैं। तो उत्पादक या व्यक्ति या संगठन वह होता है जो उत्पाद और सेवाओं का निर्माण करता है, उन्हें बाजार में प्रस्तुत करता है। उत्पादक जो होता है बाजार की आपूर्ति को प्रभावित करके उत्पादों की मांग को पूरा करता है, मतलब जिस हिसाब से ग्राहक की मांग होती है उस हिसाब से उत्पाद को पूरा करता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है वित्तीय इंटरमीडिएरीज, ठीक है। वित्तीय इंटरमीडिएरीज मतलब फाइनेंशियल इंटरमीडिएरीज बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो बैंक, बाजाज और अन्य वित्तीय संस्थाएं, मतलब वित्त मतलब क्या देते हैं, जो ऋण देते हैं उन्हें बोल रहा है। तो अन्य वित्तीय संस्थाएं बाजार में वित्त प्रणाली को प्रभावित करती हैं और उत्पादों की विनिमय प्रक्रिया को समर्थन करने में मदद करती हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है प्रशासनिक एवं नियामक संस्थाएं। तो सरकारी और निजी संस्थाएं बाजार को नियामक करती हैं और न्यायिक निर्णयों को प्रभावित करती हैं। विभिन्न कानूनी प्रावधानों और नियमों के माध्यम से ये संस्थाएं बाजार की स्थिति को नियंत्रित करने में मदद करती हैं। यह बाजारें जो होती है विभिन्न प्रकार के कानूनी प्रावधानों और नियम के माध्यम से क्या करती हैं, बाजार को नियंत्रित करने में मदद करती हैं। अगला है साझेदारी और प्रतिस्पर्धा। तो ये सब देखिए कंपोनेंट में बता रहा था अभी तक। तो बाजार में साझेदारी और प्रतिस्पर्धा बढ़ाती हैं और उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता, मूल्य, नवीनता में सुधार की करने की प्रेरणा भी प्रदान करती हैं। तो यहाँ तक मैंने आपको बताया बाजार क्या होता है, बाजार का क्या घटक है, ठीक है। आगे देखेंगे बाजार की विशेषता। तो कृषि बाजार की विशेषता हम लोग को देखना, तो कृषि बाजार की अनेक विशेषताएं भरपूर होती हैं जो उन्हें अन्य विभिन्न बाजारों से अलग बनाती है, जिसमें पहला विशेषता है मौसम और प्राकृतिक प्रभाव। तो कृषि बाजारें मौसम और प्राकृतिक परिस्थितियों के अधीन होती है, मतलब कि इनको पता होता है किस मौसम में किस चीज़ का मार्केट सही चलेगा, किस चीज मौसम किस चीज़ का मार्केट नहीं चलेगा। तो यह कृषि बाजार मौसम और प्राकृतिक परिस्थितियों के अधीन होते हैं, इसका सीधा असर होता है, ठीक है। बारिश, सर्दी, गर्मी आदि कृषि उत्पादों के उत्पन्न होने और प्रस्तुत किए जाने पर यह प्रभाव डालते हैं। अगला है स्थानीय और आदर्श बाजार। तो स्थानीय और आदर्श बाजार हम लोग विशेषता देख रहे हैं बाजार की, ठीक है। तो कृषि बाजार स्थानीय और आदर्श बाजारों की भावना बाजारों की भावना को बनाए रखने की प्रयास करते हैं, जिससे विशेष वस्तुओं और स्थानीय उत्पादों की आपूर्ति और मांग का समर्थन करते हैं। देखेंगे जो आपके आसपास है क्या होती है, एक मार्केट होती है जहाँ पर गांव के लोगों को जाके अपनी सब्जी को दे देते हैं, तो यह क्या करती है, स्थानीय जो लोग होते हैं उनके लिए बहुत हेल्पफुल होती है। अगला है मंडी स्वायत्तता। तो कृषि क्षेत्र में बाजरे सॉरी बाजारें अपनी मंडियों और संघों के साथ एक स्वतंत्र रूप से संचालित होती हैं, जो किसानों को सुरक्षित और सुरक्षित माहौल में बाजार में विपणन करने में मदद मिलता है, ठीक है।
हर मार्केट में देखेंगे कि एक मंडी होता है, सब्जी मंडी होता है, वहां से किसान क्या करता क्या कर सकता है, सुरक्षित से सुरक्षा से अपनी फसलों को बेच सकता है। अगला है बाजार सूचना और तकनीक सहायता। बाजार सूचना और तकनीक सहायता यह क्या है, तो कृषि बाजार में विभिन्न सूचना तकनीक सहायता के साधन का सही इस्तेमाल करके किसानों को बाजार विभागों, मौसम पूर्वानुमान और अन्य जानकारी के साथ समर्थन प्रदान करते हैं। अगला है किसान सुरक्षा। तो कृषि बाजारों में किसानों की सुरक्षा और उनके हकों की सुरक्षा का प्रयास किया जाता है ताकि वे अपने उत्पादों को बेचते समय न्याय संगत मूल्य प्राप्त कर सके। तो आप लोग जानते हैं कि जैसे हमारा जो क्षेत्र है, हमारे क्षेत्र में जो मंडी होती है वहाँ पर आप जाएंगे मंडी में अपनी सब्जी को लेकर, तो वहाँ पर बेचने के लिए एक व्यक्ति होता है, उस व्यक्ति को अपनी सब्जी बेचने को देंगे तो वह बेचने के बदले में आपसे कुछ पैसा लेता है। जैसे यदि आपकी सब्जी सौ रुपये की बिकेगी तो उसमें से दस रुपया जो बेचने वाला है वह ले लेगा, नब्बे रुपया आपको दे देगा, ठीक है। तो इस प्रकार सभी जगह पर होता है। इससे वो आपकी फसल की सुरक्षा करेगा, वह बेचेगा भी, सब कुछ करेगा, आपको नब्बे रुपया देगा, सौ में से दस रुपया अपने ले लेगा, ठीक है। तो ऐसा सभी जगह पर कुछ कुछ होता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला बाजार मूल्य निर्धारण। तो कृषि बाजार में विभिन्न वस्तुओं के लिए मूल्य निर्धारण का स्रोत हो सकती हैं जो उत्पादकों और उपभोक्ताओं के बीच संतुलन को सुनिश्चित करने में मदद करती हैं, ठीक है। अगला गुणवत्ता निगरानी। तो कृषि बाजार उत्पादों की गुणवत्ता और गुणवत्ता की निगरानी रखती हैं, जिससे उपभोक्ताओं को अच्छी गुणवत्ता के उत्पादों का पहले से ही ज्ञान होता है। अगला संवैधानिक संरचना। तो कृषि बाजार संवैधानिक संरचना बनाए रखने का प्रयास करती हैं ताकि उपभोक्ताओं और उत्पादकों के बीच संबंधों को स्थिरता और निर्भरता के साथ सुनिश्चित किया जा सके। तो ये दो क्वेश्चन था जो कि आपको मैंने बताया, उम्मीद करते समझ में आया होगा। चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन विपणन श्रृंखला क्या है, ठीक है। विपणन श्रृंखला क्या है? कृषि उपज के विपणन श्रृंखलाओं में संलग्न मध्यस्थों को सूचीबद्ध कीजिए, खाद्यान्नों की विपणन श्रृंखलाओं को इंगित कीजिए, ठीक है। यह देखिए जो भी मैं क्वेश्चन आज करा रहा हूं आप लोग को, यह एमएसडीयू के एमएसडीयू का जो एग्जाम हुआ है अभी कुछ दिन पहले, लगभग पाँच से छह दिन पहले हुआ है, वहाँ के पेपर में सब क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। और पिछले तीन चार साल से लगातार पूछा जा रहा है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ। और ये एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के अंदर आप लोग को कितना क्वेश्चन देखने को मिल रहा है आप लोग समझ रहे होंगे। यहाँ पर ये आप लोग देख लीजिए, पूछा है विपणन श्रृंखला क्या है, कृषि उपज की विपणन श्रृंखलाओं में संलग्न मध्यस्थों को सूचीबद्ध कीजिए, दो हो गया। खाद्यान्नों की विपणन श्रृंखलाओं को इंगित किया, तीन क्वेश्चन हो गए एक ही में, ठीक है। तो मैं ऐसा नहीं कि बस क्वेश्चन बढ़ा दूं, एक ही क्वेश्चन में सबको डाल दिया हूँ, ठीक है। चलिए देखते हैं विपणन श्रृंखला क्या है। तो विपणन श्रृंखला एक व्यापक प्रक्रिया है जो उत्पाद या सेवाएं उत्पन्न होने से लेकर उसके अंतिम उपभोक्ता तक के विभिन्न स्तरों को संदर्भित करती है, ठीक है। विपणन श्रृंखला क्या है? विपणन श्रृंखला एक व्यापक प्रक्रिया है जो उत्पाद या सेवा को उत्पन्न होने से लेकर उसके अंतिम उपभोक्ता के विभिन्न स्तरों को संदर्भित करती हैं। जैसे समझ लीजिएगा एग्जाम्पल के माध्यम से, आपने कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक क्या ऑर्डर किया आपने, पेन ऑर्डर किया, तो वह पेन कैसे बना होगा, कहीं पर बना होगा वह पेन, पहले कहीं से उसका जो पेन बनाने के लिए सामान होता है वह आया होगा, रॉ मटेरियल आया होगा, फिर उससे पेन बना होगा, पेन बनाने के बाद वो किसी कंपनी में गया होगा, उसके बाद जब आप ऑनलाइन किए होंगे तो उस कंपनी से क्या हो गया, क्या होगा होगा कि वह फ्लिपकार्ट के पास गया, फ्लिपकार्ट के बाद ट्रांसपोर्ट से होते होते पहले शिपमेंट हुआ, शिपमेंट के बाद क्या हुआ, कहीं कहीं पर जाता है, उसके बाद आपके क्षेत्र में आता है, फिर आपके क्षेत्र में आने के बाद एजेंट आपके पास देता है, फिर आप उसको यूज करते हैं, आप उसको यूज करते हैं तो वह क्या हो गया, आप उपभोक्ता हो गए। वहां से यहाँ तक आया तो वह क्या हो गए, वह डीलर हो गए, मतलब वह उत्पादक हो गए, आप उपभोक्ता हो गए। तो वहां से यहाँ तक आने के लिए जो भी बीच में प्रोसेस होता है उसी को विपणन श्रृंखला बोलते हैं, ठीक है। तो विपणन श्रृंखला एक व्यापक प्रक्रिया जो उत्पाद या सेवा उत्पन्न होने से लेकर अंतिम उपभोक्ता के विभिन्न स्तरों को संदर्भित करता है। इसमें उत्पाद या सेवाओं के निर्माण, पैकेजिंग, परिवहन, भंडारण, खुदरा और अंत में उपभोक्ता के पास पहुंचाने तक कई प्रक्रिया शामिल हो सकती है, जैसा मैंने आप लोगों को पहले क्वेश्चन में बताया था, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। विपणन श्रृंखला का मुख्य उद्देश्य उत्पाद या सेवाओं को उचित समय और स्थान पर उपभोक्ता के पास पहुंचाना है। इससे उपभोक्ता को सुविधा होती है। आप ऑर्डर करेंगे फ्लिपकार्ट पे, फ्लिपकार्ट पे तो बता देगा कि तीन से चार दिन में एक निश्चित डेट देगा कि इतने दिन में आपका प्रोडक्ट आ जाएगा, और प्रोडक्ट उससे पहले आ जाता है। मान लीजिए आज, आज तीन तारीख है और आप ऑर्डर करेंगे तो बोलेगा छः तारीख को आ जाएगा, आपका प्रोडक्ट आपके पास पाँच तारीख को ही आ जाएगा। एक दिन ज़्यादा बोलते हैं बढ़ाकर वो लोग, क्योंकि कभी किसी के बस कारणवश लेट हो जाए तो उससे कोई समस्या ना हो। जैसे इस समय हमारे ट्रक वाले ड्राइवर भाई जो हैं वह क्या किए हैं, चक्का जाम किए थे पूरा, तो आज मान लीजिए खुला है, इससे क्या होगा, इससे ट्रांसपोर्टेशन में लेट होगा एक दो दिन का, इसलिए समझ, टाइम थोड़ा बढ़ा कर दिया जाता है, ठीक है। तो विपणन श्रृंखला का मुख्य उद्देश्य उत्पाद या सेवाओं को उचित समय समय पर और स्थान पर उपभोक्ता के पास पहुंचाना है। इससे उपभोक्ता को भी सुविधा होती है और व्यापार को भी लाभ होता है। यह श्रृंखला व्यवसायी और उपभोक्ता के बीच कई चरणों में बांटी जा सकती है। इसमें विभिन्न कारणों से प्रत्येक चरण को सुनिश्चित करने के लिए कई उपाय शामिल किया जा सकता है, जैसे कि स्टॉक प्रबंधन, आदान प्रदान और पूर्व निर्धारित समय में डिलीवरी की प्रक्रिया। चलिए आगे चलते हैं। कृषि उपज की विपणन श्रृंखला में संलग्न मध्यस्थ कौन क्या क्या है, ठीक है। तो कृषि उपज की विपणन श्रृंखला में संलग्न मध्यस्थों की कई भूमिकाएं होती है। ये मध्यस्थ विभिन्न चरणों में शामिल हो सकते हैं। ये जो मध्यस्थ होते हैं विभिन्न चरणों में शामिल हो सकते हैं, जो कृषि उत्पादों को उत्पन्न होने से लेकर उपभोक्ता तक पहुंचाने में मदद करते हैं, ठीक है। तो ये मध्यस्थ विभिन्न चरणों में, जैसे मध्यस्थ क्या होता है समझ रहे हैं, मध्य मतलब बीच में जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को उत्पादक से लेकर उपभोक्ता तक पहुंचाने के लिए बीच में जो जो भी यूज किया जाता है, आ, क्या बोल सकते हैं उसको, बीच में जो भी कार्य किया जाता है, जिनका भी यूज किया जाता है। जैसे कोई व्यक्ति होता है मुंबई से लेकर आ रहा है दिल्ली या ट्रांसपोर्ट के माध्यम से, तो वह ट्रांसपोर्ट से मुंबई से दिल्ली लाया तो वह क्या हुआ, वह मध्यस्थ हो गया, ठीक है। मतलब मध्य में जो भी कार्य किया जाता है उसके अंत में छोड़कर बीच में जो भी कार्य होता है उसको मध्यस्थ बोल सकते हैं, ठीक है। तो कृषि उपज की विपणन श्रृंखला में संलग्न मध्यस्थों की कई भूमिकाएं होती है। ये मध्यस्थ विभिन्न चरणों में शामिल हो सकते हैं, जो कृषि उत्पादों को उत्पाद उत्पन्न होने से लेकर उपभोक्ता तक पहुंचाने में मदद करते हैं। निम्नलिखित में कृषि उपज की विपणन श्रृंखला में संलग्न मध्यस्थों को कुछ समान प्रकार से भूमिका दी गई है। चलिए देखते हैं सभी मध्यस्थों के बारे में। तो हम लोग कृषि उपज में देख रहे हैं, तो पहला बीज और उपज सामग्री प्रबंधन। तो कोई होगा जो बीज और उपज उपज की सामग्री को प्रबंधित करेगा, ठीक है। तो बीज और उपज सामग्री के प्रबंधन, उनकी खुदाई और सुरक्षा का इंतजाम करना। दूसरा है कृषि उत्पाद की उपज, कृषि उत्पादों की उपज कहने का मतलब खेती प्रसंस्करण और पैकेजिंग की प्रक्रियाओं को समन्वित करना। तीसरा है भंडारण और वितरण, ठीक है। तो उत्पादों को सही तापमान और भंडारण सुविधाओं में सुरक्षित रखना, तो जो भी उत्पाद उसको सही तापमान और भंडारण सुविधा में सुरक्षित रखना है। उत्पादों को विभिन्न बाजारों और खुदरा स्थानों तक पहुंचाने के लिए वितरण नेटवर्क बनाना।
अगला है विपणन और मार्गदर्शन, तो उत्पादों की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए उचित विपणन प्रक्रिया अपनाना, बाजार अनुसंधान, मूल्य निर्धारण और अन्य विपणन की रणनीतियों का अध्ययन करना और उन्हें अपनाना, ठीक है। अगला है उपभोक्ता संपर्क और प्रचार प्रसार, तो उपभोक्ताओं के साथ साथ संबंध स्थापित करने के लिए प्रचार प्रसार कार्यक्रमों को प्रबंधित करना, ठीक है। उपभोक्ता के साथ संबंध स्थापित करने के लिए प्रचार प्रसार कार्यक्रमों को प्रबंधित करना। आगे देखते हैं उपभोक्ता की प्राथमिकताओं और आवश्यकताओं को समझना और उन पर ध्यान देना। अगला पॉइंट है सुरक्षा की गुणवत्ता और नियंत्रण, ठीक है। तो हम लोग मध्यस्थ देख रहे हैं, ठीक है, सुरक्षा, गुणवत्ता और नियंत्रण, तो उत्पादक सुरक्षा और गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए नियंत्रण प्रक्रिया अपनाना चाहिए। तो देखिए सब बीच में जो प्रोसेस हो रहा है, मध्य में जो काम हो रहा है उसी, उसी को मध्यस्थ बोला जाता है, तो हम लोग मध्यस्थ के बारे में देख रहे हैं। अगला है विपणन लॉजिस्टिक्स, तो उत्पादों के परिवहन के लिए लॉजिस्टिक्स और परिवहन सुविधाएं तैयार करना। अगला है सरकारी अनुमति और परिधि, तो स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उपयुक्त सरकारी अनुमतियों का पालन करना, स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय विनिर्दिष्टियों के अनुसार उपभोक्ता सुरक्षा और उत्पाद साफ सुथरी के लिए परितियों का पालन करना, ठीक है। आगे देखते हैं खाद्यान्नों के विपणन के लिए, सॉरी खाद्यान्नों में खाद्यान्नों की विपणन श्रृंखला एक व्यापक व्यापक प्रक्रिया, ठीक है। अब हम लोग देख रहे हैं खाद्यान्नों की व्यापक विपणन श्रृंखला क्या क्या है, ठीक है। तो खाद्यान्नों की विपणन श्रृंखला एक व्यापक प्रक्रिया है जो खाद्यान्नों को खेतों से लेकर उपभोक्ता तक पहुंचाने में शामिल होता है। इसमें कई चरण होते हैं जो उत्पाद की गुणवत्ता, सुरक्षा और पहुंचाने को सुनिश्चित करने में मदद करते हैं। निम्नलिखित कुछ प्रकार के हैं जिनको हम लोग देखेंगे, चलिए देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा जो भी मैं बता रहा हूँ। पहला पॉइंट है खेती और उत्पादन, तो बीजों का चयन, खेती और पूर्व प्रसंस्करण के चरण का प्रबंधन। छोटा छोटा पॉइंट में करके बता रहा हूँ कि आप लोग को याद हो जाए। अगला है खेती से उन्नत होने वाले फल और सब्जियों और खाद्यान्नों का उत्पादन, ठीक है। अगला है प्रसंस्करण और पैकेजिंग, तो उत्पादों को साफ सुथरी और मार्जिनल प्रसंस्करण के चरणों का प्रबंधन, उत्पादों को सुरक्षित और हाइजीनिक पैकेजिंग में पैक करना। अगला है भंडारण और भंडार, तो उत्पादों को उचित तापमान और आवश्यकता के हिसाब से भंडारित करना। अगला है स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों की आवश्यकता के अनुसार भंडारण सुविधाएं बनाना। और अगला पॉइंट है वितरण और व्यापार, तो उत्पादों को विभिन्न बाजारों और खुदरा स्थानों तक पहुंचाने के लिए वितरण नेटवर्क को बनाना, उत्पादों की सही मूल्य निर्धारण और विपणन रणनीतियों का अध्ययन करना और उन्हें अपनाना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, एक बार कमेंट करके बताइएगा जरूर। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले बता चुका क्यों। अगला विपणन लॉजिस्टिक्स, तो उत्पादों को सुरक्षित और उस समय पर उपभोक्ता तक पहुंचाने के लिए व्यापारी लॉजिस्टिक्स नेटवर्क को विकसित करना। अगला है गुणवत्ता नियंत्रण और मानकों का पालन, ठीक है, खाद्यान्नों की गुणवत्ता और स्वास्थ्य मानकों का पालन करना, स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय निर्देशों के अनुसार गुणवत्ता नियंत्रण कार्यक्रमों को प्रबंधित करना। अगला पॉइंट है उपभोक्ता संपर्क और ब्रांडिंग, तो ब्रांड के माध्यम से उपभोक्ता तक संपर्क स्थापित करना, उत्पादों को बेहतर बनाने के लिए उपभोक्ता के फीडबैक को सुनिश्चित करना। और अगला पॉइंट है संरचनात्मक बदलाव और पर्यावरणीय समर्थन। तो सस्ती और पर्यावरणीय तंत्रों को प्रोत्साहित करने के लिए उत्पादन प्रक्रियाओं में संरचनात्मक बदलाव को अपनाना, प्रदूषण कम करने और वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को बढ़ावा देने के लिए उपभोक्ताओं को शिक्षित करना। तो यह सब था क्या, आगे भी देखते हैं थोड़ा सा और, नहीं इतना ही है। तो यह आप लोगों का देखिए पहला क्वेश्चन पूरा हो गया। जैसे कि मैंने बताया था क्वेश्चन था विपणन श्रृंखला क्या है, कृषि उपज की विपणन श्रृंखला में संलग्न मध्यस्थों को सूचीबद्ध कीजिए, खाद्यान्नों की विपणन श्रृंखलाओं को इंगित कीजिए। जो खाद्यान्न के विपणन है, खाने वाले विपणन है, उनको उन श्रृंखलाओं को इंगित करना था, उन श्रृंखलाओं को बताना था। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन विपणन योग्य अधिशेष को प्रभावित करने वाले कारकों पर चर्चा कीजिए। ठीक है, विपणन योग्य अधिशेष जो है उनको प्रभावित करने वाले कारकों पर चर्चा करना है। तो चलिए देखते हैं विपणन योग्य अधिशेषों को प्रभावित करने वाले कारक निम्न प्रकार के हैं, जिनमें पहला वितरण लॉजिस्टिक्स। तो उत्पादों को सही समय पर सही स्थान पर पहुंचाने के लिए वितरण लॉजिस्टिक्स का महत्वपूर्ण योगदान है। ठीक से प्रबंधित लॉजिस्टिक्स वितरण में विलंब को कम कर सकते हैं और विपणन योग्यता को बनाए रख सकते हैं। अगला स्टॉक प्रबंधन। तो सही स्तर की स्टॉक की रक्षा करना आवश्यक है ताकि उत्पादों की उपलब्धता और विपणन की क्षमता को सुनिश्चित किया जा सके। स्टॉक प्रबंधन की सही रणनीतियां विपणन विवादों को कम करने में मदद कर सकती हैं। अगला है तकनीकी सुधारणाएं। ठीक है, तकनीकी सुधारणाएं। तो सुधारित तकनीकी प्रणालियों का अधिकतम उपयोग करना विपणन प्रक्रिया को अद्वितीय और अधिक उत्कृष्ट बना सकता है। ऑटोमेशन, एनालिटिक्स और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी तकनीक उपायों का विपणन में सुधार कर सकती हैं। ठीक है, अगला कार्यकर्ता कौशल। तो शिक्षित और प्रशिक्षित कर्मचारियों की उपस्थिति विपणन योग्यता को बनाए रखने में महत्वपूर्ण है और उनके कौशल को विकसित करना और उन्हें नवीनतम तकनीकी और प्रबंधन प्रणाली के साथ अद्यतित रखना आवश्यक होता है। अगला है सप्लाई चेन पारिस्थितिकी। तो विपणन में सप्लाई चेन की सुधारित परिस्थितिकी उत्पादों की उपलब्धता को बनाए रखने में मदद कर सकती है और विपणन योग्यता को भी बढ़ा सकती है। अगला पॉइंट है सुरक्षा और प्राधिकृ-, प्राधिकृतीकरण। ठीक है, तो विपणन गतिविधियों को सुरक्षित रखने के लिए सुरक्षा मानकों और प्राधिकृतीकरण उपायों करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप लोग यह पॉइंट भी सिर्फ याद कर लेंगे ना तो भी बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी बात है। तो देखिए मैं थोड़ा थोड़ा बता दे रहा हूँ ताकि इंपॉर्टेंट है जो उसको। ठीक है, अगला है स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय विधि और नियमों का पालन करना। अगला पर्यावरणीय प्रभाव, उसके बाद है विपणन प्रणालियों की स्थिरता। अगला पॉइंट देखते हैं विपणन प्रणालियों की स्थिरता, अच्छी तकनीकी और प्रबंधन प्रणालियों का उपयोग करना, तकनीकी समस्याओं को कम करने और विपणन प्रणालियों की स्थिरता को बनाए रखने में मदद करना। तो यह था आप लोगों का 4 से 5 क्वेश्चन, जो कि मिला जुला कर कुल 5 से 10 क्वेश्चन हो गया। उम्मीद करते हैं यह क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे और आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होंगे। वीडियो अच्छा लगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।